सो वंस अगेन वेलकम. तो आज की क्लास जो कि लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था आपके रिक्रिएशंस के बारे में, रिक्रिएशन के साथ साथ में आज हम देखने वाले हैं कि कौन-कौन से आपके आउटडोर और इंडोर एक्टिविटीज़ होती हैं। तो वो तो हमने पिछली क्लास में देखी थी खैर, लेकिन आज की जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है आपकी, हमने पूरी ये कंप्लीट सीरीज कंप्लीट कर रहे हैं जिसमें इंडोर आउटडोर ये देखा था हमने। उसके साथ साथ में आज हम पढ़ने वाले हैं प्रिंसिपल ऑफ Recreation, कि प्रिंसिपल ऑफ Recreation क्या होते हैं। तो प्रिंसिपल ऑफ Recreation की बात करें तो कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स हैं जिनको फॉलो करके या फिर जिन सिद्धांतों को याद रख के हमें रिक्रिएशन करवाना चाहिए, यानी कि इन सिद्धांतों को हमेशा उस इंसान को याद रखना चाहिए जो रिक्रिएशन में पार्टिसिपेट कर रहा है या फिर रिक्रिएशन को करवा रहा है, जैसे कि वो आपका लीडर हो सकता है कैंप का जो लेके जा रहे हैं। तो इन चीजों का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। वो कौन-कौन से प्रिंसिपल है? सबसे पहला प्रिंसिपल है रिक्रिएशनल इन्वॉल्व्स एक्टिविटी, यानी कि रिक्रिएशन ऐसा होना चाहिए जिसमें कोई एक्टिविटी हो रही हो। ऐसा नहीं है कि सर मुझे तो सोने में मजा आता है तो मेरा वो ही रिक्रिएशन हो गया, ऐसा नहीं है। रिक्रिएशन आपका होना चाहिए जिसमें एक्टिविटी, यानी कि आप एक्टिवली पार्टिसिपेट हो रहे हो, चाहे आप फिजिकली तौर पे या मेंटली तौर पे, तो रिक्रिएशन हमेशा एक्टिवली होना चाहिए। Next one is allow no recreation to become Recreation, मतलब कि आपका नो रिक्रिएशन नो क्रिएशन, मतलब कि जो आपका रिक्रिएशन है वो आपको पता है कि जब आप रिक्रिएशन मतलब कि जब आप अपने माइंड को वापस से रिक्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि देखो जैसे कि आप कुछ काम करते करते बोर हो गए, तो जब तक आप रिक्रिएशन नहीं करेंगे तब तक आप कोई भी चीज और नई क्रिएट नहीं कर सकते। यानी कि आपको अपने माइंड को ब्रॉड सेंस में बढ़ाने के लिए, या फिर यूँ कह लीजिए कि वो कहता है ना कि उसको तो बहुत क्रिएटिव माइंड है, तो क्रिएटिवनेस कहाँ से आएगी? रिक्रिएशन से आती है। तो रिक्रिएशन के अंदर क्रिएटिवनेस भी झलकनी चाहिए, या फिर रिक्रिएशन से क्रिएटिव भी होता है इंसान, ठीक है। Next one is selected activities that best suits for your age, sex and ability. ऐसी आपको हमेशा याद रखना है इन प्रिंसिपल्स को, यानी कि एक एज के हिसाब से। ऐसा नहीं है कि कोई बुजुर्ग आदमी आप बोलो कि चलो बंजी जंप, चलो आप और भी कुछ, ऐसे ऐसे नहीं करना है। यानी कि हर इंसान की एज के हिसाब से, अब कोई छोटा बच्चा है तो आप उसको थोड़ी सी एक्टिविटी करवा सकते हो ऐसी जिसमें उसके फिजिकल तौर पे वो ज़्यादा इन्वॉल्व हो। कोई अगर बुजुर्ग आदमी है उसको सीटेड चेयर पे बैठ के कोई, अ, ऐसी एक्टिविटी करा सकते हो जिसमें उसको ज़्यादा उठना बैठना या फिर ज़्यादा एक्टिविटी ना हो। उसी तरीके से आपको मेल फीमेल का भी ध्यान रखना है कि हर, हर, हर इंसान की एक अलग कैपेबिलिटी होती है, अलग काबिलियत होती है। एक वुमेन अलग तरीके से काम करती है, एक मेल या एक मेल अलग तरीके से काम करता है, ठीक है। तो मेल और फीमेल दोनों अलग तरीके से काम करते हैं, अलग उनकी पूरी सारा ही फिजियो फिजियोलॉजिकली चेंजेस होते हैं, सब दोनों डिफरेंट होते हैं। तो उनके हिसाब से, एबिलिटी के हिसाब से, अब बोल तो दिया कि 18 साल का आपने एक लड़का देखा होगा, ठीक है, और उसी 18 साल का एक और लड़का, एक आपका पला बड़ा है गाँव में पूरा एकदम, जिसने भैंस चराई है पूरा ढंग से एकदम, और एक आराम से अपना कंप्यूटर लैपटॉप पे बैठने वाला, अब दोनों को अगर आप सेम फिजिकल टास्क देंगे तो जाहिर सी बात है जो गाँव में पला बड़ा है, जिसका मतलब कि एबिलिटी थोड़ी फिजिकली ज़्यादा है, वो अच्छे से कर पाएगा उस चीज़ को। तो हमेशा एबिलिटी के हिसाब से भी काम देना चाहिए, यानी कि हर कोई इंसान अपने में अलग कैपेबिलिटी होते, तो कैपेबिलिटी के हिसाब से भी या एबिलिटी के हिसाब से काम देना पड़ेगा। कोई आपने देखे होंगे 18-18 साल के दोनों होंगे, लेकिन एक भोंदू टाइप का ऐसे बिल्कुल ऐसे गर्दन नीचे करके एकदम पेटलू सा ऐसे रहते हैं, और कई 18 साल का ही एक वो रहेगा जबरदस्त चालू चंट दिमाग में कूदने फांदने में एक्सपर्ट, इधर उधर भगने में एक्सपर्ट। तो ये सारी चीजें भी ध्यान में रखनी चाहिए कि कौन इंसान क्या कर सकता है उसकी काबिलियत के हिसाब से ही। तो recreation must suit your pocket. ऐसा नहीं है कि आप मुझे कैंपिंग करनी है, मुझे कैंपिंग करनी है, पापा पापा के पास नहीं है दस हजार रुपये भी, आप बोल रहे हो कि मुझे तो वहाँ जाना है पैराग्लाइडिंग करनी, पैराग्लाइडिंग में लगते हैं पच्चीस हजार रुपये मान लो। तो कैसे ऐसी रिक्रिएशन एक्टिविटी आपको चूज करनी है कि जिसमें आपकी पॉकेट भी यानी कि आपकी जेब भी हमेशा साथ दे। तो ऐसा नहीं है कि दोस्तों ने प्लान बना लिया गोवा का गोवा चलते हैं, ऐसा नहीं है। आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आपकी जेब भी उस चीज को बोले कि हाँ भाई कर लो, ठीक है। तो make recreation a productive and purposeful. अब हम बात कर रहे हैं इसकी कि जो रिक्रिएशन आपका है तो उसमें वो उस तरीके का होना चाहिए कि उसका कुछ पर्पस हो, उसका कुछ आपका मीनिंग निकले करते वक्त, उसको करने के बाद भी। तो कुछ रिक्रिएशन ऐसे होते हैं जैसे कि आपको पसंद है स्विमिंग, तो स्विमिंग करते करते उसमें पर्पस निकल रहा है, यानी कि आपकी स्विमिंग जब आप करेंगे तो आपको पता है वो फैट लॉस में काम करता है, आपकी स्ट्रेंथ बढ़ाने में, स्पीड बढ़ाने में, मेंटली रिलैक्स करता है, बॉडी को रिलैक्स करता है, आपको अच्छी नींद आएगी। स्विमिंग आप सीखेंगे जो कि एक लाइफ सेविंग स्किल है, तो वो सीखेंगे। तो कितने ज़्यादा पर्पस या फिर प्रोडक्टिव एक रिक्रिएशन है, और साथ ही साथ में वो रिक्रिएशन भी है। तो रिक्रिएशन ऐसा होना चाहिए जो पूरा प्रोडक्टिव हो और प्रो और पूरा पर्पसफुल हो। उसके बाद में नेक्स्ट है आपका don't mix recreation with work. अब ऐसा नहीं है कि जैसे कि मैं वीडियो बना रहा हूं, अब ये मेरा रिक्रिएशन नहीं है, ठीक है, ये मेरा काम है, अब ये मेरा काम है, अब मेरा रिक्रिएशन नहीं है। वहीं पे रिक्रिएशन करने के लिए मैं Instagram पे कभी-कभी रील बना लेता हूँ, तो वो मेरा रिक्रिएशन लगता है, ठीक है। तो उसमें क्या हो रहा है, उसमें हम थोड़ी सी एक्टिंग कर लेते हैं, थोड़ा सा इधर उधर कूद लेते हैं, थोड़ी एडिटिंग कर देते हैं, तो वो मेरा रिक्रिएशन है। तो मेरा रिक्रिएशन बिल्कुल अलग है, मेरा काम अलग है। ऐसा नहीं है आपको कि काम छोड़ के रिक्रिएशन करने पहुंच गए या फिर रिक्रिएशन छोड़ के काम करने पहुंच गए, दोनों को अलग अलग रखो। काम कम से कम आप सात आठ घंटे कर रहे हो मान लो, तो एक दिन ऐसा रखो जिस दिन आप रिक्रिएशन करो, या फिर काम को, काम को और रिक्रिएशन को दोनों को अलग रखो। ऐसा नहीं काम करते करते वीडियो देखने लग गया, सर ने बोली थी रिक्रिएशन और माइंड रिलैक्स, ऐसे नहीं होता है। उसके बाद में एम एट बीइंग स्किलफुल। अब उसके साथ साथ में आपको याद रखना, जितने भी आप रिक्रिएशन करते हैं उसमें उसका एम ये होना चाहिए कि उसमें मैं स्किल्ड बन जाऊं। जैसे कि आपका, अ, एक रिक्रिएशन है जो कि आपका शौक है, वो है आपका न्यूज़पेपर पढ़ना या फिर बुक रीडिंग करना। तो आप ऐसे स्किलफुल हो जाओ कि आप अलग-अलग तरीके की बहुत अच्छी अच्छी बुक्स पढ़ो, या फिर आपका सिंगिंग का है तो सिंगिंग का धीरे-धीरे करके आप देखो कि आपके फील्ड में यानी कि सिंगिंग में कौन बहुत ऊपर तक है, तो उस ग्रोथ तक पहुंचने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको स्किलफुल होना पड़ेगा, तभी जाके वो रिक्रिएशन काम आएंगे। तो आज की क्लास में इतना ही, आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे कि कैरेक्टरिस्टिक्स आपके क्या होते हैं। तो होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर पसंद भी आती है तो भाई लाइक और शेयर कर दे, कर दिया करो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास।